From British India.
Uh, Punjab, India, my country.
British India, not your India.
Vande Mataram, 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 Vande Mataram.
ये किस्सा है देश की आज़ादी से पहले का, जब पंजाब का एक उन्नीस साल का क्रांतिकारी फांसी के तख्ते पर भेजे जाने की अपनी बारी का इंतजार कर रहा था। लेकिन ये प्रतीक्षा क्यों थी? वो फांसी के फंदे पर लटकने को बेताब क्यों था? पूरा किस्सा समझने के लिए चलिए साल उन्नीस सौ छह में, जब अंग्रेज भारतीय कृषि व्यवस्था को ध्वस्त करने में लगे हुए थे। अंग्रेजों ने एक कानून बनाया था, कॉलोनाइजेशन एक्ट और दोआब बारी एक्ट। इसमें नहर बनाने के नाम पर किसानों से उनकी जमीन हथिया ली गई थी, साथ ही उल्टे सीधे टैक्स भी लगाए जा रहे थे। Bhagat Singh के चाचा अजीत सिंह जी ने इसके खिलाफ आंदोलन छेड़ रखा था। तीन मार्च उन्नीस सौ सात को लायलपुर, जो कि अब पाकिस्तान में है, वहां एक बड़ी रैली हुई। वहां एक गीत चला। गीत के बोल थे, पगड़ी संभाल जट्टा, पगड़ी संभाल ओए।
पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल गोए।
गाना इतना फेमस हुआ कि पूरे आंदोलन का नाम पगड़ी संभाल आंदोलन पड़ गया। अंग्रेज भी इस गीत से इतना डरे कि उन्होंने अजीत सिंह को चालीस साल के लिए देश निकाला दे दिया। बाद में अजीत सिंह अफगानिस्तान, ईरान, इटली और जर्मनी तक गए और अपनी लड़ाई वहां से चालू रखी। इसे वो दौर कहिए जिस दौर में देश की माएं अपनी कोख से बच्चे नहीं बल्कि क्रांतिकारी पैदा कर रही थी। इस दौर का एक बच्चा बड़ा हो रहा था, नाम था Kartar Singh Sarabha. लेकिन ये किस्सा इतना भर नहीं है। इस किस्से में आजादी का आंदोलन है, बलिदान है और साथ में है arya samaj. नमस्ते जी, मैं हूं हरप्रीत कौर। चौबीस मई सन अठारह सौ छियानवे को लुधियाना के सराभा जिले में एक जाट सिख परिवार में पिता मंगल सिंह और माता साहिब कौर के घर एक बच्चे का जन्म हुआ था। बच्चे का नाम रखा गया करतार सिंह। बचपन में ही पिता चल बसे। उनके दादाजी ने उनका लालन पालन किया।
जब दस साल के हुए तो देखा पंजाब में एक आंदोलन, पगड़ी संभाल आंदोलन, जिसमें अंग्रेजों के सामने झुकने से इनकार किया जा रहा था। किंतु पढ़ाई में तेज तरार करतार ने हाई स्कूल से मैट्रिक की परीक्षा अच्छे नंबर से उत्तीर्ण की। घर में कोई कमी ना थी, साधन संपन्न परिवार था, इकलौता वारिस था। तो करतार जब सोलह वर्ष के हुए तो उनके दादाजी ने उन्हें केमिस्ट्री के अध्ययन के लिए बर्कले स्थित कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय भेज दिया। सबसे पहले तो करतार को सैन फ्रांसिस्को पहुंचते ही भेदभाव का सामना करना पड़ा। जब इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में उनसे ऐसे सवाल पूछे गए जिसके लिए एक सोलह वर्ष का लड़का तैयार नहीं था। वहां पहुंचने पर एक घटना ने उनका जीवन सदा के लिए बदल दिया।
From British India.
Uh, Punjab, India, my country.
British India, not your India.
Kartar Singh Sarabha ਉੱਨੀ ਸੌ ਬਾਰਾਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਆਇਆ, ਲੈਂਡ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਇਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਇਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਬੈਰਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਬੈਰਕ, ਜੇਲ੍ਹ ਹੀ ਹੈ ਬੇਸਿਕਲੀ, ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕਮਰਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜੇਲ੍ਹ ਵਾਲਾ ਕਮਰਾ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕੁਛ ਦਿਨ ਰਿਹਾ ਉਹ।
करतार ने जब देखा कि भारतीयों से अपमानजनक सवाल पूछे जा रहे थे, जबकि अन्य क्षेत्रों से आए और अन्य देशों से आए प्रवासियों को मंजूरी दी जा रही थी, जब इसकी वजह पूछी तो उन्हें बताया गया कि भारतीय गुलाम हैं, इसलिए वे दूसरे दर्जे के नागरिक हैं। दूसरा, वो जिस मकान में रहा करते थे उसकी मालकिन एक दिन पूरा घर सजा रही थी। सराभा ने उनसे घर सजाने का कारण पूछा तो मकान मालकिन ने बताया कि आज के दिन उनका देश आजाद हुआ था, इसीलिए वो घर सजाकर इस दिन की खुशी मना रही है। इस घटना के बाद सराभा की आत्मा चित्कार करके बोली कि क्या हम लोग ऐसा दिन नहीं मना सकते। बस यही कुछ घटनाएं थी जिन्होंने सराभा की आंखों में आजादी के सपने जगा दिए और भारत में ब्रिटिश राज के अस्तित्व पर सवाल उठाना शुरू कर दिया। साल था उन्नीस सौ बारह। अमेरिका के पोर्टलैंड में भारतीय लोगों का बहुत बड़ा सम्मेलन हुआ। हरनाम सिंह, सोहन सिंह भकना सहित कई भारतीय इस सम्मेलन में हिस्सा लेने पहुंचे। इसी दौरान arya samaj की विचारधारा से प्रभावित और महर्षि दयानंद सरस्वती जी के परम शिष्य लाला हरदयाल ने वहां अपना भाषण दिया, जिसे सुनकर सराभा बहुत प्रभावित हुए। ये भारत का वो दौर था जब देश के नौजवान कांग्रेस की नरम दल नीतियों से बहुत खफा हो चुके थे। उन्हें लगने लगा था कि बिना हथियार उठाए आजादी नहीं पाई जा सकती। फिर क्या था, आजादी के लिए चल रही मुहिम तेज हो चली। arya samaj के सिपाहियों ने विदेशी धरती पर गदर आंदोलन की नींव रख दी। ये अपनी तरह का पहला आंदोलन था जिसकी नींव विदेश में रखी गई थी। यहाँ भारतीय विद्यार्थी इस आंदोलन की सभा में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे। Ghadar Party का एक ही मकसद था, किसी भी तरह से भारत की आजादी।
यहाँ इनका एक ही नारा था, देश की आज़ादी के लिए हर तरह से आहूत होना।
ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ? ਗਦਰ ਹੋ ਕਿੱਥੇ? ਗਦਰ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕੀ ਹੈ?
ਵੰਦੇ ਮਾਤਰਮ,
ਦੇਸ ਨੂੰ ਚੱਲੋ, ਦੇਸ ਨੂੰ ਚੱਲੋ, ਦੇਸ ਮੰਗਤਾ ਹੈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ।
एक किस्म से कहो कि यह साम्राज्यवाद के खिलाफ arya samaj के कार्यकर्ताओं का हथियारबंद संघर्ष का ऐलान और भारत की पूरी आज़ादी की मांग करने वाला आंदोलन था। करतार सिंह ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और पार्टी ने उन्हें अपने मुखपत्र पर पंजाबी भाषा का संस्करण निकालने के लिए प्रभारी बनाया। पंजाबी के अलावा गदर को हिंदी, उर्दू, बंगाली, गुजराती और पश्तो में भी प्रकाशित किया गया और इसे पूरी दुनिया में भारतीयों के पास भेजे जाने लगा।
ਇਹ ਹੈਗੀ ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਪ੍ਰੈਸ। ਇਹ ਗਦਰ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੀ, ਗਦਰੀ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਪ੍ਰੈਸ ਹਾਲੇ ਵੀ ਪਈ ਇੱਥੇ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਦਰ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਸੀ, ਯੁਗੰਤਰ ਹਾਊਸ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸੈਨ ਫਰਾਂਸਿਸਕੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਅਖਬਾਰ ਨੂੰ ਛਾਪਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਭੇਜੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ।
अखबार में अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे अत्याचारों का उल्लेख किया जाता। देखते ही देखते इसने प्रवासी भारतीयों के बीच में क्रांतिकारी विचारों की अलख जगा दी। जल्द ही प्रथम विश्व युद्ध छिड़ गया और Ghadar Party के सदस्यों ने यह फैसला किया कि यही समय है जब इसका स्थान बदलते हुए देशवासियों को लामबंद किया जाए। कारण ब्रिटिश विश्व युद्ध में स्वयं को बचाने में व्यस्त हो चुके थे। तो वहीं पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौदह को गदर के संस्करण में अंग्रेजों के खिलाफ एक और युद्ध की घोषणा की गई और इसकी प्रतियों को दुनिया भर के भारतीयों के बीच, विशेष रूप से ब्रिटिश छावनियों में भारतीय सैनिकों के बीच बांटे जाने लगा। Ghadar Party इतनी बड़ी बन गई थी कि इसकी खबर इंग्लिश के अखबारों में छपनी शुरू हो गई। Ghadar Party के कार्यकर्ता विदेशों से अपने वतन वापस लौटने लगे। मात्र अठारह साल के Kartar Singh Sarabha जी भी पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ चौदह को सत्येन सेन और विष्णु गणेश पिंगले के साथ भारत आ गए और उन्होंने कोलकाता में युगांतर के जतिन मुखर्जी से मुलाकात की। जतिन मुखर्जी ने उनका संपर्क रास बिहारी बोस से करवाया। करतार सिंह ने बोस से बनारस में मुलाकात की और उन्हें बीस हजार और गदर सदस्यों के आने और क्रांति की योजना की जानकारी दी। अंग्रेजों के खिलाफ arya samaj द्वारा खड़ी की गई क्रांति का यह सबसे बड़ा बिगुल था, किंतु दुर्भाग्य से अंग्रेजों को क्रांतिकारियों की योजना की भनक पड़ गई और उन्होंने क्रांतिकारियों को पकड़ने के लिए व्यापक अभियान छेड़ दिया।
बहुत से गदर सदस्यों को बंदरगाहों पर ही गिरफ्तार किया जाने लगा, लेकिन ये करतार सिंह को अपनी योजना पर आगे बढ़ने से नहीं रोक सके। करतार सिंह पंजाब को क्रांति का मुख्य स्थल बनाने की तैयारियों के साथ पंजाब चले गए। इसके अलावा मेरठ, आगरा, बनारस, इलाहाबाद, अंबाला, लाहौर और रावलपिंडी में ब्रिटिश सेना में शामिल भारतीय सैनिकों का मन बदलने और उन्हें इस आंदोलन में शामिल करने पर करतार ने ध्यान केंद्रित किया और इसके साथ साथ लुधियाना में एक छोटे स्तर की हथियार निर्माण इकाई भी स्थापित कर ली। रासबिहारी बोस सहित अन्य वरिष्ठ नेताओं के साथ विद्रोह की तिथि इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ पंद्रह निर्धारित की गई और मियां मीर एवं फिरोजपुर की छावनियों में हमले और अंबाला में बगावत की योजना बना ली गई। किंतु भारत माता का दुर्भाग्य यहाँ भी एक देशद्रोही ने बगावत से एक दिन पूर्व ही उनके साथ दगाबाजी की और बहुत से क्रांतिकारी गिरफ्तार कर लिए गए। पर किसी तरह करतार सिंह अंग्रेजों से बच निकलने में कामयाब रहे। करतार के इरादे मजबूत थे। आजादी का सूरज देखने की चाह और अपने इरादों से पीछे हटने से इनकार कर दिया और दो मार्च उन्नीस सौ पंद्रह को सरगोधा में चक संख्या पांच पर बाईस घुड़सवार सेना के भारतीय सिपाहियों को उकसाने और बगावत की चिंगारी फूंकने का एक अति साहसिक अंतिम प्रयास किया, लेकिन इस बार बाईस घुड़सवार सेना के रिसालदार गंडा सिंह ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। उन पर लाहौर षड्यंत्र नामक मामले में लाहौर में अन्य गदर सदस्यों के साथ मुकदमा चल पड़ा। सितंबर उन्नीस सौ पंद्रह में फैसला सुनाया गया। दस गदर सदस्यों को फांसी और सत्रह की फांसी की सजा को कारावास में बदलकर अंडमान सेलुलर जेल में जीवन भर के निर्वासन के लिए भेज दिया गया। एक उन्नीस साल का नौजवान जब जज ने उनसे पूछा कि फांसी दी जाए या उम्र कैद, तो सराभा का हौसला देखिए, उस महावीर युवक का जवाब था कि मैं उम्र कैद की बजाय फांसी लेना पसंद करूंगा ताकि फिर से जीवन लेकर भारत माता की आजादी के लिए लड़ सकूं। इस पर जज ने कहा कि अगर तुम लड़की बनकर जन्मे फिर? तब सराभा का जवाब था कि मैं दस सराभा पैदा करूंगी ताकि अंग्रेजी शासन की नींव उखड़ जाए। न्यायाधीश ने अपनी सजा सुनाते हुए उन्हें सभी विद्रोहियों में सबसे खतरनाक बताते हुए कहा, चूंकि उन्हें अपने किए गए अपराध पर बेहद अभिमान है, इसीलिए वह किसी भी तरह की दया का पात्र नहीं है और उन्हें फांसी की सजा दी जानी चाहिए।
घर के अकेले चिराग से दादाजी मिलने लाहौर जेल आए। उन्होंने कहा, करतार सिंह, हमें अभी भी विश्वास नहीं होता कि देश को तुम्हारी कुर्बानी से कोई फायदा होगा। तुम अपनी जिंदगी क्यों बर्बाद कर रहे हो? अपने जवाब में करतार सिंह ने अपने दादाजी को कुछ रिश्तेदारों की याद दिलाई जो हैजा, प्लेग अथवा अन्य बीमारियों से मर चुके थे और पूछा, तो क्या आप चाहते हैं कि आपका पोता एक ऐसी कष्टकारक बीमारी से मरे? क्या यह मौत उससे हजार गुना बेहतर नहीं है? सोलह नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह को करतार सिंह होठों पर मुस्कान लिए, आंखों में चमक के साथ अपना लिखा हुआ देशभक्ति गीत गाते हुए चले गए। यही पाओगे महशर में ज़बां मेरी, बयां मेरा, मैं बंदा हिंद वालों का हूँ, है हिंदुस्तान मेरा। मैं हिंदी, ठेठ हिंदी, जात हिंदी, नाम हिंदी है, यही मजहब, यही फिरका, यही है खानदान मेरा। मैं इस उजड़े हुए भारत का एक मामूली जर्रा हूँ, यही बस एक पता मेरा, यही नामो निशां मेरा। मैं उठते बैठते तेरे कदम लूं चूम, ए भारत कहाँ किस्मत मेरी ऐसी, नसीबा ये कहाँ मेरा। तेरी खिदमत में ए भारत ये सर जाए ये जां जाए, तो समझूंगा कि मरना है हयाते जादवा मेरा।
वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम।
सरदार Kartar Singh Sarabha उन्नीस साल की उम्र में फांसी पर झूम गए थे। Ghadar Party या आंदोलन कामयाब तो नहीं हो सका, लेकिन किसे पता था कि सरदार Kartar Singh Sarabha Bhagat Singh के प्रेरणा स्रोत बनकर इस लाहौर की जेल में तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दोबारा क्रांति की लहर पैदा कर जाएंगे। जल्द ही वह शहादत के प्रतीक बन गए, जिन्हें Bhagat Singh ने अपने गुरु की संज्ञा दी, तो उनकी बहादुरी और बलिदान से बहुत से लोगों ने प्रेरणा ली। पंजाब के एक उपन्यासकार नानक सिंह ने उनके जीवन पर आधारित एक मयान दो तलवारा नामक उपन्यास लिखा। arya samaj हमेशा अपने अमर शहीद Kartar Singh Sarabha की स्मृति को संजो कर रखेगा। इस महानायक के बलिदान को सादर शत शत नमन।